दोस्तों, अब से हम लोग ro aro के जो विगत प्रश्न पत्र हैं उनके हल को ईयर वाइज तैयार करेंगे। इससे पहले टॉपिक वाइज कर रहे थे, लेकिन उस पर आप लोगों का बेहतर रिस्पांस ना मिलने के कारण और मुझे भी ये वाला फॉर्मेट ज़्यादा उचित लगा, इस वजह से उसको बीच में छोड़ना पड़ रहा है। लेकिन इसको ज़रूर सपोर्ट करिएगा, बिना आपके सपोर्ट के कोई भी पहल चल नहीं सकती है। चलाया तो जा सकता है लेकिन सफल नहीं हो सकती, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, रिपीटेड प्रश्न आप लोग जान ही रहे हैं कि कितनी बड़ी भूमिका होती है, इसलिए रिपीटेड प्रश्नों को हम लोग चुन चुन के करेंगे। लगभग 30 से 35 वर्ष के पुराने प्रश्नों को हल करेंगे। यूपीपीसीएस के जो प्री के पेपर हुए हैं उनको तो हम लोगों ने कर ही रखा है, कुछ उसमें बचे हुए हैं उनको भी करा दूंगा यदि ये वाली सीरीज सफल हुई तो। आप लोगों के समर्थन के बिना ये संभव नहीं है, इसलिए सपोर्ट कीजिएगा। पहला प्रश्न, अफगानिस्तान पर आधिपत्य के समय बाबर को किसने भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया था? तो आप सभी जानते होंगे दौलत खां लोदी ने। दौलत का, दौलत को दिखाया किसने? दौलत खां ने। और दौलत को दिखा किसने? बाबर ने, इसीलिए दौड़ता चला आया। अब कभी नहीं भूलेंगे। डेथ इन बनारस पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? करंट अफेयर्स का है, इसको छोड़ देते हैं, जोनाथन पैरी। करंट अफेयर्स के प्रश्नों को हम लोग छोड़ते हुए चलेंगे और उसके लिए आप लोग निश्चिंत रहिए, केवल और केवल अचूक मारक सामग्री ही करते चलिए। बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। ब्लीचिंग पाउडर दोस्तों, उसको कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है। Plaster of Paris, plaster of Paris को दोस्तों कैल्शियम बाइकार्बोनेट नहीं कहा जाता है, यही वाला सही सुमेलित नहीं है। इसको कैल्शियम सल्फेट हाइड डाईहाइड्रेट कहा जाता है, डाईहाइड्रेट। तो विकल्प बी वाला सही सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। वॉशिंग पाउडर को सोडियम कार्बोनेट, बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। विकल्प बी सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के प्रांत दे दिए हैं और राजधानी शहर दे दिए हैं, बताना है। न्यू साउथ वेल्स की राजधानी दोस्तों, न्यू साउथ वेल्स की राजधानी जो है सिडनी। साउथ को कनेक्ट कराइएगा सिडनी से। विक्टोरिया ने जो है दोस्तों मेल को बॉर्न किया, मेल को पैदा किया। विक्टोरिया की राजधानी मेलबॉर्न। और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी मतलब पर्थ, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पर्थ है। तो इस तरह से जब आप मिलाएंगे तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, इस तरह के प्रश्नों को याद करने का कोई और तरीका नहीं है, केवल और केवल रट्टा मारना है। इन प्रश्नों को अलग से शॉर्ट नोट्स तैयार कर लीजिए इनका, या फिर टेबल पर सामने चिपका लीजिए।
तीन चार बार देखेंगे तो कंठस्थ हो जाएंगे। संगठन दिए गए हैं और स्थापना वर्ष दिए गए हैं, उनका मिलान करना है। ललित कला अकादमी की स्थापना दोस्तों कब हुई? उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरपन में हुई है दोस्तों इसकी स्थापना। ये इन्होंने गलत दिया है। उन्नीस सौ तिरपन में ललित कला अकादमी की स्थापना हुई थी। संगीत नाटक अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई है। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जहां एक्टर प्रायः पढ़ने जाते हैं, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की स्थापना जो है उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी। बचा एक centre for cultural culture cultural resources and training जो है उन्नीस सौ उनासी में स्थापित हुआ था। तो जब मिलाएंगे तो विकल्प ए को सही उत्तर पाएंगे। निम्नलिखित बाघ अभयारण्य टाइगर रिजर्व्स में से कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? तो अमनगढ़ जो टाइगर रिजर्व है वो मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है। ये कहाँ है? ये यूपी में है। यूपी में वर्तमान में दोस्तों चार टाइगर रिजर्व हो गए, आपको पहले भी अचूक मारक सामग्री में बताया है। चौथा कौन सा हो गया? रानीपुर, रानीपुर टाइगर रिजर्व जो कि चित्रकूट में है, सी एच के चित्रकूट में स्थित है। बांधवगढ़, कान्हा और संजय दुबरी जो हैं सब कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में। वर्तमान में दोस्तों टाइगर रिजर्व की संख्या चौवन हो गई है, याद रखिएगा, आपको बताया भी है। धौलपुर, धौलपुर करेली टाइगर रिजर्व जो है दोस्तों वो चौवनवा टाइगर रिजर्व बन गया है, चौवनवा। निम्नलिखित में से कौन सा कोयला आधारित बिजली संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो दोस्तों दादरी और सिंगरौली बिजली संयंत्र पावर प्लांट जो हैं वो कोयला आधारित हैं और दोनों ही यूपी में स्थित हैं। सिंगरौली कोयला क्षेत्र दोस्तों सोनभद्र में है यूपी के, याद रखिएगा सोनभद्र में। और दोस्तों सिंगरेनी अगर पूछ लिया जाए, सिंगरेनी तो आंध्र प्रदेश इसका सही उत्तर हो जाएगा, आंध्र प्रदेश एपी। इस तरह की चीज़ें दोस्तों अपने अनुभव पर ही आपको दे रहा हूँ, ये नहीं कि बस पीडीएफ खोली और बोलना शुरू कर दिया देख देख के। चीज़ें तैयार करता हूँ और कहाँ कन्फ्यूजन होता है वही चीज़ें आपके लिए देता हूँ और उस कन्फ्यूजन को दूर करता हूँ। पशु दिए गए हैं और उनकी नस्लें बतानी है, गाय और बताना है कि कौन सी सुमेलित नहीं है। गाय कृषि पे दोस्तों आपके लिए अलग से नोट्स उपलब्ध करा दूंगा, हैंड रिटन कृषि का, यूपी का और जो भी महत्वपूर्ण जैसे जनसंख्या, जनगणना, नगरीकरण, इन सब के लिए निश्चिंत रहिएगा। उत्पादन, इनके लिए अलग से आपको परीक्षा से ठीक पहले चीज़ें उपलब्ध कराऊंगा। पहले इनको पढ़ना कोई मतलब नहीं है, भूल जाएंगे तब तक, और कुछ चीज़ें बदलती भी हैं, तो जैसे ही परीक्षा होगी उससे कुछ दिन पहले हम लोग इनको कंप्लीट कर लेंगे।
गाय देवनी, गाय दोस्तों क्या है? देवी है, ठीक है, तो गाय की नस्ल देवनी हो गई। बकरी की बरबरी, बरबरी से याद आया दोस्तों एक बराकरी होता है, बराकरी संप्रदाय दोस्तों महाराष्ट्र के वैष्णव संतों का संप्रदाय है ये, वैष्णव संतों का संप्रदाय जो भगवान विट्ठल की पूजा करते हैं, याद रखिएगा विट्ठल की पूजा करते हैं। नामदेव और तुकाराम जैसे संत जो हैं बराकरी संप्रदाय से ही संबंधित थे। भैंस का भदावरी, भैंस में भी भा है और भदावरी में भी भा है, भैंस की नस्ल भदावरी है। भेड़ की नस्ल जो है दोस्तों गिर नहीं है, भेड़ की नस्ल जो है वो गिर नहीं है, बल्कि गिर जो है दोस्तों गाय की नस्ल है, याद रखिएगा। तो इस तरह से विकल्प डी सही सुमेलित नहीं है, याद रखिएगा। फिर पुस्तकें दी गई हैं और उनके लेखक, ऐसे प्रश्न दोस्तों छोड़ने वाले प्रश्न होते हैं, लेकिन चूंकि हम पुराना पेपर कर रहे हैं तो हम इनको रट लेंगे। ऐसे ही प्रश्नों को आयोग ज़्यादा रिपीट करता है। रास पंचाध्यायी जो है दोस्तों किसकी पुस्तक है? नंददास की। रास पंचाध्यायी नंददास की। चैतन्य भागवत, आप लोगों ने यूट्यूब पे एक बच्चा देखा होगा भागवत, वो चैतन्य है दोस्तों। चैतन्य भागवत जो है वृंदावन का दास है, तो उसकी रचना किसने की है? वृंदावन दास ने। चैतन्य मंगल जो है दोस्तों, इस पुस्तक के लेखक कौन है? जय नंदा, याद रखिएगा। और बची एक भक्ति रत्नाकर, तो उसके लेखक नरहरि चक्रवर्ती हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आहार समूह मनुष्य के शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? तो दोस्तों विटामिन तो ऊर्जा प्रदान नहीं करते, तो पहला वाला ऐसे ही कट गया, दूसरा भी ऐसे ही कट गया, फिर क्या बचा है? कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन। विटामिन दोस्तों ऊर्जा नहीं देते हैं, ये उपापचय की दर को बढ़ाते हैं। देखिए इसमें भी विटामिन है, तीनों जो हैं गलत साबित हो गए, बचा एक, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन जो है अधिकतम ऊर्जा प्रदान करते हैं। इस तरह से दोस्तों दिमाग लगा के चीज़ें कर दिया करिए। यदि हमको तीसरा वाला विकल्प नहीं भी पता होता फिर भी हमने उसका उत्तर निकाल लिया था। तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले भारतीय निम्नलिखित में से कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर। निम्नलिखित में से कौन सा देश बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है? लातविया है दोस्तों, पोलैंड भी है, लातविया और रूस भी है, स्वीडन और रूस ये भी है दोस्तों, स्वीडन और नॉर्वे नहीं है दोस्तों। नॉर्वे जो है, हम लोग जब मैप देखेंगे तो नॉर्वे जो है वो स्वीडन के ठीक इस तरफ है और बाल्टिक सागर इधर है, तो नॉर्वे नॉर्वे जो है वो स्वीडन की पीठ पे है, तो नॉर्वे जो है वो बाल्टिक सागर के तट पे नहीं है। बाल्टिक सागर से याद आया दोस्तों, बाल्टिक देश पूछ लिए जाते हैं, उसके लिए आपको एक ट्रिक बताया था, बाल्टी लिएला। बाल्टिक देश जो है दोस्तों बाल्टी लिए हुए हैं, लिएला। ली का मतलब लिथुआनिया, ए का मतलब एस्टोनिया और ला का मतलब लाटविया। बाल्टी लिएला याद रखिएगा, बाल्टिक देश के नाम से जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से भोजपुरी में कहते हैं ना, कोई अगर बाल्टी पकड़े हुए तो उसको कहेंगे बाल्टी लिएला, तो बाल्टी कौन पकड़े? बाल्टिक देश। निम्नलिखित में से किस राज्य ने भारत कौशल 2021, अरे भाई ये करंट अफेयर है, इसको छोड़ देते हैं। हिमालय में त्रिशूल शिखर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? या उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में है, सही है। यह चोटी 7500 मीटर से भी अधिक ऊंची, यही कथन गलत है दोस्तों, इससे कुछ कम ऊंचाई है। अब देखिए इस तरह के प्रश्न, अब चोटी सबसे ऊंची और सबसे छोटी तो आदमी जानता है, लेकिन अब उसकी ऊंचाई पूछ लिए। कुछ एक चोटियां जैसे माउंट एवरेस्ट है तो उसकी तो याद की जा सकती है। अब ये बागेश्वर वाली चोटी, बागेश्वर से याद आया, बागेश्वर वाले बाबा एक दिन वीडियो देख रहे थे, उसमें कह रहे थे ओम बम बीराय नमः, तो एक समय के लिए सोचना पड़ गया कि बम बीराय कौन से देवता हैं। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनना है, तो अभी आपको बता दिया उसमें केवल एक ही विकल्प सही है, उसकी ऊंचाई जो है इकहत्तर सौ बीस मीटर है, ना कि पचहत्तर सौ। तो इस तरह से दूसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र का उपभाग नहीं है? तो दोस्तों स्थलीय की बात की गई है तो इसमें क्या हो जाएगा, सागरीय वाला नहीं होगा, बाकी तीनों सही हो जाएंगे, तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। फिर इधर देखते हैं तेरह सोलहवां क्वेश्चन, जनवरी 2022 में घोषित, ये करंट अफेयर्स का है, इसको छोड़ देते हैं। भारत के संविधान के भाग नौ ए में निम्नलिखित में क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन की इकाइयों को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया है। शहरी क्षेत्र की इकाइयों को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया। आप सभी को पता होगा चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसमें नगर पालिकाओं की बात कही गई थी, नगर पालिका की बात की गई थी। और जो भाग नौ है दोस्तों वो पंचायतों से संबंधित है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जैव डीजल पौधा है दोस्तों? तो जेट्रोफा जैव डीजल पौधा है। आप देख सकते हैं, यदि आप रेगुलर पुराने पेपरों को पढ़ते होंगे तो आपको इस बात का आभास हो रहा होगा कि कितने प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। मंदसौर प्रशस्ति किस शासक की उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है? तो दोस्तों कुमार गुप्त प्रथम।
की उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है। कौन? मंदसौर अभिलेख। पार्वती अर्गा रामसर स्थल के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? यह उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में है, एकदम सही है। यह एक पक्षी अभयारण्य है, यह कथन भी सही है। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी दोस्तों? चंडीगढ़, नागपुर, हैदराबाद या फिर पुदुचेरी। तो दोस्तों पुदुचेरी में जो है पहले कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना हुई थी। विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। स्वच्छ सर्वेक्षण उत्तर प्रदेश में कौन सा स्थान करंट अफेयर्स का है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी या बेसिन जो है क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है दोस्तों? तो महानदी। महानदी मतलब महा, तो सबसे बड़ा नदी बेसिन किस नदी का है? महानदी का, दिए गए विकल्पों में। नदियों पर दोस्तों एक वीडियो अलग से हम लोग बना लेंगे, निश्चिंत रहिए दोस्तों, जितना दे रहा हूँ उतना करते चलिए और मेहनत करते चलिए। ro aro का प्री कोई रोकने वाला नहीं है आपका। बीरबल साहनी दोस्तों बताना है, सूची का मिलान करना है। बीरबल साहनी जो है दोस्तों किससे संबंधित हैं? एक मिनट, इसमें से आपको ये तो पता ही होगा कि एम एस स्वामीनाथन जो हैं हरित क्रांति से संबंधित हैं। बीरबल साहनी एक इंस्टीट्यूट है दोस्तों जो कि, और पी माहेश्वरी जो है दोस्तों वो भ्रूण विज्ञान से संबंधित हैं। बीरबल साहनी जो है दोस्तों वनस्पति से संबंधित इंस्टीट्यूट है, तो मुझको लगता है बीरबल साहनी जीवाश्म वनस्पति विज्ञान से संबंधित हो जाएंगे। देखते हैं इसको। जी हाँ, एकदम सही पकड़े हम लोग। बीरबल साहनी जीवाश्म वनस्पति विज्ञान से संबंधित हैं। केसी मेहता पादप रोग विज्ञान विशेषज्ञ हैं दोस्तों। पी माहेश्वरी भ्रूण विज्ञान से संबंधित हैं। एम एस स्वामीनाथन हरित विज्ञान, हरित क्रांति से संबंधित हैं, आप सभी जानते हैं। उत्तर प्रदेश कृषि विविधीकरण परियोजना यूपी डास्प प्रायोजित की गई दोस्तों। यूपी डास्प जो है दोस्तों कब शुरू की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू की गई थी। किसकी मदद से? वर्ल्ड बैंक की मदद से। और उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही दोस्तों किसको शुरू किया गया था? के के सी किसान क्रेडिट कार्ड को।
तो दोस्तों किसके द्वारा शुरू की गई? विश्व बैंक के द्वारा। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई? तो 2017 में की गई थी और मुख्यमंत्री जो हैं इसके अध्यक्ष थे, याद रखिएगा, और होते भी हैं। विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। शेर शाह सूरी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? वह एक शानदार प्रशासनिक व्यवस्था का निर्माता था, सही है। हालांकि एक शासक के रूप में उनके गुण युद्ध के मैदान पर उनकी जीत से अधिक उल्लेखनीय नहीं थे। मतलब ये कह रहा है दूसरा वाला कथन कि वो युद्ध के मैदान पे तो जीत जाता था, लेकिन अच्छा काम और कहीं नहीं कर पाता था, और क्षेत्रों में जो था वो ढीला था। चूंकि हम पहला वाला कथन सही माने हैं तो प्रशासनिक व्यवस्था भी उसकी सही थी, युद्ध तो था ही था। दूसरा वाला विकल्प जो है युद्ध को बता रहा है कि युद्ध क्षेत्र में उसकी पकड़ थी, पहला वाला बता रहा है प्रशासनिक, तो क्या हुआ, दूसरा वाला सही नहीं होगा। इसका निष्कर्ष यही निकलेगा, विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि पहला वाला दूसरे का खंडन कर दे रहा है। अट्ठाईसवां करंट अफेयर्स है, छोड़ते हैं। दिल्ली के पुराने किले के भीतर बनी मस्जिद किला एक कुहना, कुहना का निर्माण किसने कराया दोस्तों? तो शेर शाह सूरी ने कराया। शेर शाह सूरी से दो प्रश्न सीधे पूछ लिए गए। India state of forest report के अनुसार कितने राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का 33% से अधिक क्षेत्रफल वनाच्छादित है दोस्तों? तो 17, याद रखिएगा। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से ये करंट अफेयर्स है, छोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। दोस्तों देखिए, बैंकों की ही बात की गई है इसमें। किसान क्रेडिट कार्ड योजना आपको पहले ही बता चुका हूँ, उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू की गई थी। और बैंकों की बात की जाए तो सबसे पहले ऋण को आसानी से उपलब्ध कराने के लिए आपको इकोनॉमी में पढ़ाया भी है, उन्नीस सौ पचहत्तर में आर आर बीज की स्थापना की गई थी। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में। जब पहले ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकों की स्थापना होगी तभी तो आगे का मार्ग प्रशस्त होगा। तो सबसे पहले क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई। तो चौथा वाला पहले आ जाएगा, स्वयं सहायता समूह का बैंक लिंकेज कार्यक्रम। और नाबार्ड की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। तो सबसे पहले क्या हुआ, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना हुई। तो चौथा वाला विकल्प पहले आएगा, चौथा। फिर कौन सा होगा चौथे के बाद? चार उन्नीस सौ बयासी, ये उन्नीस सौ बयासी हो गया नाबार्ड, और किसान क्रेडिट कार्ड उन्नीस सौ अट्ठानवे हो गया, ये सबसे बाद में जाएगा। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक पहले आ गया उन्नीस सौ पचहत्तर, ये सबसे पहले आएगा तो चार, और किसान क्रेडिट कार्ड जो है तीन सबसे बाद में जाना चाहिए, तो चार और तीन ये दो पकड़ लीजिए। देखिए पकड़ गया उत्तर, विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि हमको ये वाला नहीं पता है कि स्वयं सहायता समूह का बैंक लिंकेज कार्यक्रम कब शुरू हुआ। देख लेते हैं कब शुरू हुआ। बैंक लिंकेज कार्यक्रम उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ। देखिए दोस्तों, इसी तरह से हमको प्रश्न को विधिवत तरीके से पढ़ना है और समझना है, तब उत्तर देना है। कभी-कभी आसान से प्रश्न हमसे गलत हो जाते हैं। देखिए हमको दूसरा वाला विकल्प नहीं पता था, फिर भी हमने उत्तर इसका निकाल लिया। फिर करंट अफेयर्स का सवाल है, उसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। Protection of plant varieties and farmers right अधिनियम जो है दोस्तों भारत सरकार ने कब शुरू किया? तो दोस्तों दो हज़ार एक में शुरू किया। जैसा कि नाम से विदित है, इसमें प्रोटेक्शन करना है प्लांट वैरायटीज का, पौधों की विविधता को बढ़ाना और उनका संवर्धन करना, उनका संवर्धन और संरक्षण, उनकी सुरक्षा करना इसका उद्देश्य था। तो दो हज़ार एक में इस एक्ट को पारित किया गया, तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला करंट अफेयर्स है, उसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था दोस्तों? तो छह अगस्त, छह अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था दोस्तों। प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सीएम्स, मुख्यमंत्री जो हैं इसके सदस्य होते हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी की बात की जा रही है, उसका मुख्यालय कहाँ है? तो लखनऊ में है। ऐसे गिने चुने ही बैंक हैं दोस्तों जिनका मुख्यालय मुंबई से इतर है। तो लखनऊ किसका मुख्यालय? सिडबी का, small industries development bank of India दोस्तों। इसकी स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी और वर्तमान में शिव सुब्रमण्यन, शिव सुब्रमण्यन जो हैं दोस्तों इसके चेयरमैन हैं, सुब्रमण्यन इसके चेयरमैन हैं, याद रखिएगा। तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। और इसका काम क्या है? छोटे उद्योगों को ऋण उपलब्ध कराना। रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके घनत्व को मापने के लिए किया जाता है? तो धुएँ के खन धुआँ के घनत्व को मापने के लिए रिंगलमैन स्केल का इस्तेमाल किया जाता है।
ये अगला सवाल रीजनिंग का, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती है? तो दोस्तों चेरो भी पाई जाती है, गोंड भी पाई जाती है, खरबार भी पाई जाती है। सहारिया जनजाति जो है दोस्तों वो वाराणसी में नहीं पाई जाती है, याद रखिएगा, बनारस में नहीं पाई जाती, बल्कि सहारिया जनजाति जो है दोस्तों वो मिर्जापुर, एम जेड पी मिर्जापुर में पाई जाती है। तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में किस जनपद में प्रवेश करती है दोस्तों? तो बिजनौर जनपद में प्रवेश करती है और इलाहाबाद में जाके यमुना से मिलती है, याद रखिएगा। प्रयागराज में यमुना से मिलती है और यूपी के 27 जिलों से पास होती है, ये भी याद रखिएगा। और मैं भी देख के बताइएगा कि कितने प्रदेशों से पास होती है, संभवतः चार प्रदेशों से पास होती है, इसको एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है दोस्तों? तो संविधान के अनुच्छेद 108 में संयुक्त अधिवेशन। अब दोस्तों संयुक्त देखिए, एक गोला ये और एक गोला ये, दोनों संयुक्त हो जाएंगे तो क्या बन जाएगा? आठ, तो 108। इस तरह से याद रखिएगा। संयुक्त अधिवेशन की बात आए तो दो गोलों को जोड़ के आठ बना देना, मतलब 108 हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 108 में संयुक्त अधिवेशन की बात कही गई है और इसकी अध्यक्षता कौन करता है ये भी पूछ लिया जाता है। लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करते हैं। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तानी संगीत के क्षेत्र में महान विभूति नहीं है दोस्तों? राजा मानसिंह तोमर भी हैं, तानसेन भी हैं, सदारंग और अदारंग दोनों हैं। माल गुर्जरी जो है दोस्तों हिंदुस्तानी संगीत क्षेत्र से संबंधित नहीं है। ये दोस्तों गाए जाने वाले रागों का एक प्रकार है। राग कई होते हैं दोस्तों, उन रागों में से एक प्रकार का नाम है माल गुर्जरी। भारत के संविधान की निम्नलिखित अनुसूची में तीन विधा सूचियों का प्रावधान है। किस अनुसूची में तीन सूचियों को बताया गया है? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो आप सभी जानते हैं सातवीं अनुसूची में जो है इनका उल्लेख है, तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। 1926 में गठित नौजवान सभा का प्रारंभिक सदस्य कौन था? नौजवान सभा, जिसको भारत नौजवान सभा के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना दोस्तों किसने की थी? भगत सिंह ने की थी, बी एस। कब की थी? 1926 में। अब बताना है कि इसमें कौन सा सदस्य शामिल नहीं था। सदस्यों को देखते हैं और फटाक से उत्तर देते हैं। अंबिका चक्रवर्ती दोस्तों इसमें शामिल नहीं थे, बाकी यशपाल, भगत और छबील दास तीनों इसमें शामिल थे, याद रखिएगा। राजगुरु भी थे।
सुगमता सूचकांक निम्नलिखित के संदर्भ में इन पर विचार कीजिए, कथन दिए गए हैं, इसको देख लेते हैं। है तो करंट अफेयर्स का। यह सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्रदर्शन को आकलित करने का एक तरीका है। एकदम सही है दोस्तों, बैंकों का प्रदर्शन अच्छा होगा तो क्या होगा दोस्तों, भारत में एमएसएमई हेतु व्यापार सुगमता को आकलित करता है, तो एमएसएमई के लिए व्यापार सुगमता कितनी है इसका भी पता लगेगा। तो दोनों कथन सही हैं सुगमता सूचकांक को लेकर, तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। और वित्त एवं कारपोरेट मंत्री द्वारा जारी किया जाता है। कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है दोस्तों? तो बी, देखिए विटामिन दो होते हैं, एक वसा में घुलनशील होते हैं और एक जल में होते हैं, ठीक है। तो वसा मतलब बी और सी, बी और सी दो ऐसे विटामिन हैं जो वसा में घुलनशील नहीं है, बाकी सब विटामिन जल में वसा में घुलनशील हैं दोस्तों। तो बी और सी किसमें घुलनशील हो जाएंगे? जल में, इसीलिए जल के माध्यम से निकल जाते हैं और इनकी कमी पाई जाती है, कमी हो जाती है शरीर में, पेशाब के माध्यम से निकल जाते हैं। तो विटामिन बी और सी जल में घुलनशील हैं, तो विकल्प बी और सी दोनों उत्तर होंगे इसके। डॉबसन इकाई निम्नलिखित में से किसको मापने के लिए इस्तेमाल की जाती है? तो ओजोन की सांद्रता को मापने के लिए डॉबसन इकाई का इस्तेमाल किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनतीस में AITUC All India Trade Union Congress के अध्यक्ष थे? कब? उन्नीस सौ उनतीस में दोस्तों। इसी समय लाहौर अधिवेशन हुआ था, आपको पिछली क्लास में बताया भी है। एटक की अध्यक्षता दोस्तों किसने की थी? तो पीटी नेहरू ने की थी, याद रखिएगा। एटक की बात करें दोस्तों उन्नीस सौ बीस में इसकी स्थापना हुई थी और पहले अध्यक्ष जो हैं दोस्तों एल एल आर बोले तो लाला लाजपत राय थे और बम्बई में इसकी स्थापना हुई थी, बम्बई में। बालकास झील निम्नलिखित देशों में से किस देश में स्थित है? तो दोस्तों कजाकिस्तान में स्थित है। एक झील दोस्तों, झील क्या एक सागर है छोटा सा, अरल सागर पूछ लिया जाता है। अरल सागर किन दो देशों के बीच है? ये दोनों देशों की सीमाओं पर है। किसके ऊपर तो हो गया कजाकिस्तान के जेड के, और नीचे हो गया उज्बेकिस्तान। कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा पर जो सागर स्थित है उसको अरल सागर कहते हैं। ये सिकुड़ता जा रहा है, इसलिए अक्सर करंट अफेयर्स में बना रहता है, इसलिए आपको बता दिया है। निम्नलिखित बंद पाषाणिक स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूर्व की ओर व्यवस्थित करना है। तो सबसे पश्चिम में दोस्तों हमारे यहाँ मादहा हो जाएगा, प्रतापगढ़ का मादहा। उसके बाद लेखैया हो जाएगा, लेखैया, और फिर हो जाएगा बीरभानपुर, और फिर पैसरा जो है दोस्तों पश्चिम बंगाल में, पैसरा में पा है और पश्चिम बंगाल में पैसरा है।
तो दोस्तों सही उत्तर क्या हो जाएगा? चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, ये वाला होना चाहिए सही। देखिए गड़बड़ हो गया। पूर्व की ओर पहले मादाहा है, फिर लेखैया है, फिर पैसरा है, फिर बीरभानपुर है। बीरभानपुर दोस्तों पश्चिम बंगाल में है, इसमें सुधार कर लीजिएगा, पैसरा बिहार में है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है दोस्तों। एंजाइम, विटामिन, हार्मोन और प्रोटीन। प्रोजेस्टेरॉन दोस्तों हार्मोन है, आप सभी को पता है, महिलाओं में पाया जाता है। और टेस्टोस्टेरॉन, टेस्टे टेस्टोस्टेरॉन टेस्टोस्टेरॉन ये किसमें पाया जाता है? पुरुषों में। टेस्टिकल दोस्तों वृषण किसमें होते हैं? वृषण। टेस्टिकल में टेस्ट है ना शुरू में, इसलिए टेस्टोस्टेरॉन पुरुषों में पाया जाता है और प्रोजेस्टेरॉन महिलाओं में पाया जाता है। तो सी वाला जो है प्रोजेस्टेरॉन हो गया, हार्मोन प्रोजेस्टेरॉन है। देखते हैं सी से मिल जा रहा है कि नहीं। हार्मोन प्रोजेस्टेरॉन सी का चार, दो मिल रहे हैं, इन दो में से छांटना है हमको। फिर विटामिन दोस्तों कौन सा हो गया? कैरोटीन, पेप्सिन और कैराटीन। कैरोटीन दोस्तों प्रोटीन हो जाएगा, तो डी का दो हो जाएगा। गड़बड़ हो गया। प्रोटीन जो है दोस्तों केराटिन हो जाएगा, जो कि नाखून में पाया जाता है। डी का तीन हो जाएगा, तो नहीं बात बन पाई, ये हो जाएगा। अभी भी बी और डी के बीच ही मामला फंस रहा है। फिर क्या बचा? एक बचा कैरोटीन, तो जो विटामिन है दोस्तों वो कैरोटीन हो जाएगा, आप सभी को पता है विटामिन होता है कैरोटीन। बचा एंजाइम दोस्तों, जी हाँ पेप्सिन जो है एंजाइम हो जाएगा। तो इस तरह से बी वाला जो है एक, विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। तो इसमें अगर दो पता है आपको, पेप्सिन एंजाइम है और प्रो और हार्मोन प्रोजेस्टेरॉन है, बस दो पता है तो आप उत्तर कर लेंगे। स्थल दिए गए हैं और तीर्थंकर दिए गए हैं दोस्तों जैन धर्म के, उनको हमको बताना है कौन सा किससे संबंधित है। इस तरह के प्रश्न एकदम रट लीजिएगा। श्रावस्ती जो है दोस्तों संभवनाथ से संबंधित है और काकंदी जो है दोस्तों वो ओ, किससे संबंधित होगा? सुविधानाथ से संबंधित होगा। और अयोध्या आप सभी जानते हैं ऋषभनाथ से, ऋषभदेव से संबंधित है।
पभोसा में पा है और पदम प्रभु में भी पा है, तो पदम प्रभु से संबंधित जो स्थल है वो पभोसा हो गया है। और पार्श्वनाथ दोस्तों किस स्थल से संबंधित हैं? पार्श्वनाथ आप सभी को पता होगा, बनारस आपको वीडियो में बताया भी है। इतिहास पे जैन धर्म और बौद्ध धर्म को लेकर एक वीडियो बनाई है, उसको यदि आप देख लेंगे तो आपको जैन और बौद्ध धर्म पे कतई चिंतित होने की आवश्यकता नहीं रहेगी, आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी, उतना पढ़ लीजिएगा। जैन धर्म और बौद्ध धर्म से आया हुआ सवाल आपका कभी गलत नहीं होगा, एक बार जरूर देखिएगा। ये करंट अफेयर्स का सवाल है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। अगला रीजनिंग का है, उसको भी छोड़ते हैं। फिर राजा राम मोहन राय ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखी है? तो फारसी भाषा में। आप सभी को पता है कि राजा राम मोहन राय जो हैं दोस्तों कई भाषाओं के ज्ञाता थे। उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठाईस में इन्होंने ब्रह्म सभा नहीं ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। और आत्मीय सभा की स्थापना जो है यहाँ लिखा है आत्मीय सभा, आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में की थी। और इनको नवजागरण का अग्रदूत भी कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक पादप हार्मोन है दोस्तों? तो साइटोकाइनिन जो है पादप हार्मोन है। विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ दोस्तों। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो पौधे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं, बहुत बार पूछा गया है। बादशाह बताने हैं और उसके दीवान बताने हैं, रटने वाला प्रश्न है, इसको रट लीजिएगा। अकबर का दीवान दोस्तों कौन था? अकबर का दीवान हो जाएगा जहांगीर हो गया है अकबर, एक मिनट, अकबर का हो जाएगा गियास बेग, एतमादुद्दौला। देखिए जहांगीर का जो दीवान है वो एतमादुद्दौला था, इसका ससुर भी था। और अकबर का जो दीवान था दोस्तों वो मुजफ्फर खान था। और शाहजहां का, शाहजहां में शाह है तो शाहजहां का जो है वो सादुल्ला खान था। ये तीन देख लेते हैं, चौथा औरंगजेब का कौन सा हो जाएगा? असद खान। जी हाँ दोस्तों एकदम सही है। अकबर का मुजफ्फर खान, जहांगीर का एतमादुद्दौला और शाहजहां का सादुल्ला, औरंगजेब का असद खान दीवान था, याद रखिएगा। कौन सुमेलित नहीं है दोस्तों? राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र दोस्तों गाजियाबाद में है, यूपी के। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, याद रखिएगा। और सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? गोरखपुर में ना होकर बनारस में है, याद रखिएगा। तो विकल्प सी सही सुमेलित नहीं है। और गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ है? लखनऊ में। और यदि गन्ना अनुसंधान परिषद की बात की जाए तो हमारे शाहजहांपुर में है, याद रखिएगा।
इंटरपोल के अध्यक्ष, ये करंट अफेयर्स का सवाल है, छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। कौन सी फसल मूल्य नियंत्रण हेतु भारत सरकार के मूल्य स्थिरीकरण कोष के अंतर्गत संरक्षित है दोस्तों? तो टमाटर, आलू और प्याज के साथ साथ दालें दोस्तों, इन सभी को इस कोष में रखा गया है ताकि यदि इनकी कीमत बढ़े तो उसको कंट्रोल किया जा सके। तो इसमें क्या आ जाएगा? आलू। विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। वाणिज्य के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? या व्यवसाय का क्षेत्र है जो विनिमय की सुविधा के लिए सभी बाधाओं को दूर करने में सहायता करता है, सही है। यह उपभोक्ताओं तक उत्पादों को वितरित करने के कारकों से संबंधित है, यह कथन भी सही है। दोनों कथन सही हैं, तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। ये अच्छा प्रश्न है। संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने वर्ष 2023 को किसके लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो दलहनी फसलों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2023 है। यदि नहीं नहीं मोटे अनाज के लिए। और दलहनी फसलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कब मनाया गया था? 2016, याद रखिएगा। मोटा अनाज वर्ष 2023। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष भूमध्य सागरीय वनों में नहीं पाया जाता है? भूमध्य सागरीय वन दोस्तों वहाँ पाए जाते हैं जहाँ भूमध्य सागरीय जलवायु होती है, और यहाँ जो है दोस्तों रसदार फल देने वाले वृक्ष होते हैं। तो इनमें दोस्तों कौन सा वृक्ष हो जाएगा जो इन वनों में नहीं पाया जाएगा? सागौन। सागौन जो है भूमध्य सागरीय वनों में नहीं पाया जाता, बल्कि ये उष्णकटिबंधीय वनों में पाया जाता है, बाकी सभी पाए जाते हैं। कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर स्थित है दोस्तों? तो कोरिंगा मैंग्रोव क्षेत्र जो है गोदावरी नदी के डेल्टा पर स्थित है दोस्तों। ये जो है दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है, किसके बाद? सुंदरबन के बाद, कोरिंगा मैंग्रोव क्षेत्र। निम्नलिखित में से कौन सा रामसर आर्द्रभूमि स्थल भारत के किसी राज्य में स्थित है दोस्तों? तो पॉइंट कैलिमरे वन्यजीव और पक्षी अभयारण्य आर्द्रभूमि स्थल जो है दोस्तों, जो कि तमिलनाडु में स्थित है, याद रखिएगा। विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। फिर है, यदि किसी समय राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तब राष्ट्रपति का कार्य कौन करेगा? तो सीजेआई। और इस तरह के पहले सीजेआई हिदायतुल्ला बने थे, ये भी याद रखिएगा, हिदायतुल्ला।
और एकमात्र भी थे। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा, भारत के प्रधान न्यायाधीश। वर्ष 2020 का ये रीजनिंग का सवाल दे दिया है। निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए और उनको व्यवस्थित कीजिए। प्रोजेक्ट हाथी आप सभी को पता होगा उन्नीस सौ बानवे में चलाया गया था। जैव विविधता अधिनियम दोस्तों उन्नीस वर्ष 2000 में बना था, 2002 में। और वन्यजीव अधिनियम जो है दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में बना था। प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में चलाया गया था। तो जब मिलाएंगे तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। विविधता अधिनियम 2002, हाथी उन्नीस सौ बानवे, टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर, वन्यजीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर। और उन्नीस सौ बावन में जो है भारत में चीते को, उन्नीस सौ बावन में चीते को विलुप्त घोषित कर दिया गया था, ये भी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश मध्य पूर्व का हिस्सा नहीं है? ये सभी देश जो हैं दोस्तों मध्य पूर्व एशिया के हिस्से हैं, याद रखिएगा। पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह निम्नलिखित में से किस प्रांत में स्थित है? तो बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है, याद रखिएगा। ये वही स्थान, स्थान है जहां मेहरगढ़ स्थित है, सैंधव सभ्यता का स्थल मेहरगढ़ स्थित है, जहां से गेहूं के साक्ष्य मिले थे, गेहूं के साक्ष्य मिले थे। और दोस्तों ग्वादर को काउंटर करने के लिए भारत ने एक बंदरगाह कहाँ अपना विकसित किया है? तो ईरान के चाबहार में, ईरान के, ईरान का चाबहार बंदरगाह, चाबहार बंदरगाह। तो पूछ लिया जाए चाबहार बंदरगाह कहाँ है? ईरान में है। डेविड हेयर द्वारा प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना 1817 में कहाँ हुई दोस्तों? तो कोलकाता में हुई, याद रखिएगा। इसमें और सहयोग किसने किया था? आर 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 बोले तो राजा राम मोहन राय और डेविड हेयर के प्रयासों से प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना कोलकाता में 1817 में हुई, जो कि सबसे पुराना कॉलेज माना जाता है। फिर रीजनिंग का सवाल है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर रॉकेट काम करता है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर रॉकेट काम करता है, आप सभी को पता होगा। यदि ये विकल्प में ना होकर न्यूटन का तीसरा नियम दिया रहा है, क्रिया प्रतिक्रिया वाला तीसरा नियम, तब उसको कर देना। तो इस तरह से विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। अटाला देवी मस्जिद का निर्माण दोस्तों सरकी शासक इब्राहिम शाह सरकी ने कराया था। छोटा सोना मस्जिद जो है दोस्तों वो किसने बनवाई थी? बली मोहम्मद ने। और कदम रसूल मस्जिद का निर्माण जो है दोस्तों नुसरत शाह ने करवाया था। और अदीना मस्जिद किसने बनवाई थी?
अदीना मस्जिद जो है वो सिकंदर शाह ने बनवाई थी। तो जब मिलाएंगे तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। रीजनिंग के सवालों को छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं। घटनाओं पर विचार करना है और उनको काल के अनुसार व्यवस्थित करना है। अम्बेर की राजकुमारी से अकबर का विवाह। अब देखिए इस तरह के प्रश्न छोड़ने ही वाले होते हैं। तुकारोई का युद्ध, मालवा पर मुगल आक्रमण, उड़ीसा पर कर रानी की विजय। ये तो हमको भी नहीं पता, इसको सीधे <laughs> देख ही लेते हैं। जी हाँ, मालवा पर मुगल आक्रमण 1561 में हुआ। अम्बेर की राजकुमारी से अकबर का विवाह पंद्रह सौ बासठ, उड़ीसा पर कर रानी की विजय सड़सठ और तुक तुकारोई का युद्ध 1575 में हुआ। इसको रट जाइएगा भाई। इस तरह के प्रश्न को छोड़ने में कोताही ना बरता करें, क्योंकि इस तरह का प्रश्न किसी से सही नहीं होगा। बहुत कम ही लोग हैं जो तुक्का लगाएंगे और उनका सही हो जाएगा। वैसे आपको बता दूं, कलयुग में तुक्के नहीं काम करते हैं साहब। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम नीति आयोग ने शुरू किया कब दोस्तों? तो 2018 में। और O D O P one district one product जो योजना है यूपी सरकार की, वो भी 2018 में ही शुरू ही, याद रखिएगा। भूटान ने, अच्छा ये करंट अफेयर्स है, आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 के अनुसार भारत की सरकार का कानूनी नाम क्या है? द यूनियन गवर्नमेंट नहीं, द यूनियन ऑफ इंडिया. विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति से संबंधित है? तो सभी जानते होंगे, बच्चा सवाल है 280। और वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? N K Sinha. N K Sinha. तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। पांच सदस्य होते हैं इसमें। भारत की संसद को कानून निर्माण की शक्ति निम्नलिखित के लिए प्राप्त है। भारत के संघ के लिए ठीक है, भारत के प्रदेश या उपप्रदेश के लिए, दोनों के लिए ठीक है। और तीसरा जो है, विश्व में कहीं भी रहने वाले भारतीय नागरिक एवं उनकी संपत्ति के लिए। ये थोड़ा डाउटफुल है दोस्तों, इसमें स्थिति स्पष्ट नहीं की गई है। भारत का नागरिक है तो भारत के कानून के तहत तो आएगा ही आएगा, लेकिन यदि उसकी विदेश में संबंधित कोई वस्तु स्थित है तो वहाँ पर उस वस्तु, उस संपत्ति पर जो है दोस्तों उस देश के कानून भी लागू होंगे। लेकिन घटना चक्र में इसको दोस्तों ये तीसरा वाला कथन भी सही माना है, तो हम लोग भी इसको तीनों को सही मानते हैं। इन्होंने दो को सही माना है। खैर, इस तरह के विवादित प्रश्न जो है आयोग रिपीट नहीं करता है, इसलिए परेशान मत होइएगा। करंट अफेयर्स का सवाल इसको छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं।
अफ्रीका में विक्टोरिया झील के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? या चार या झील चार देशों से घिरी हुई है, कतई गलत है। यू के टी आपको ट्रिक बताया है ना, यू का यू का मतलब युगांडा, युगांडा, के का मतलब है केन्या और टी का मतलब है तंजानिया। तो ये कितने देशों से घिरी है? तीन देशों से, तंजानिया तीन देशों से घिरी है। तो पहला वाला गलत हो गया। यह अफ्रीकी भ्रंश घाटी में स्थित है, यह सही है। विक्टोरिया झील से दोस्तों भूमध्य रेखा गुजरती है, ये भी याद रखिएगा, जीरो डिग्री। तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। फिर करंट वो रीजनिंग है, आगे बढ़ते हैं। व्यापार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? या मांग और आपूर्ति दोनों का प्रतिनिधित्व करता है, सही है, या केवल मांग पक्ष से संबंधित है? देखिए पहला वाला कथन ही दूसरे का खंडन कर दे रहा है। ये कॉमन सेंस वाला प्रश्न है दोस्तों, इसको थोड़ा आंखें और कान और दिमाग खोल के पढ़ा करिए। विकल्प एक सही है तो देखते हैं कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, केवल ए वाला सही होगा। एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः प्राप्त किए जाते हैं दोस्तों फंगी, कवकों से, और हाँ दोस्तों बैक्टीरिया से भी प्राप्त किए जाते हैं। तो ए और सी दोनों सही हैं, लेकिन इन्होंने जो है केवल सी को सही माना है। फिर दोस्तों फसलें दी गई हैं और उनके कुछ लक्षण दिए गए हैं। मक्का से जो है दोस्तों नर मंजरी निकलना, आपने देखा होगा मक्के का जो भुंटा रहता है उसमें छोटे छोटे बाल निकल आते हैं, उसको नर मंजरी कहते हैं। मूंगफली से पेगिंग की क्रिया मूंगफली में होती है। आपने देखा होगा कि मूंगफली का जो पौधा रहता है वो अपनी जड़ें बनाने लगता है और नीचे घुसने लगती हैं वो जड़ें, जैसे बरगद में निकलती हैं, उसको पेगिंग कहते हैं। काबुली चना किल्ले नहीं निकलते हैं दोस्तों, किल्ले किस में निकलते हैं? किल्ले धान में निकलते हैं। देखिए धान का जब पौधा रोपित किया जाता है तो अकेला होता है, लेकिन उसमें किल्ले निकलते हैं इस तरह से और बड़ा आकार ले, ले लेता है। गेहूं में भी किल्ले निकलते हैं, तो काबुली चने में किल्ले नहीं निकलते हैं, काबुली चना जो है अकेला ही रहता है। और टोबैको जो है दोस्तों टॉपिंग शीर्ष कर्तन की प्रक्रिया जो है तंबाकू से संबंधित है, तो विकल्प सी सही उत्तर नहीं है। प्रशांत महासागर ये करंट अफेयर्स का सवाल है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। कौन निम्न में से कौन स्वाधीनता पूर्व भारत का राष्ट्रवादी कवि नहीं था दोस्तों? तो ये सवाल भी छोड़ने वाला है, देख लेते हैं। शिव कुमार बटालवी जो है ये राष्ट्रवादी कवि के बजाय दोस्तों कौन से कवि थे? रोमांटिक कवि थे।
तो विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। अलास्का के संदर्भ में आपको पिछली वीडियो में भी बताया यह प्रश्न कौन सा सही है, या संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का तेल उत्पादक राज्य है, सही है। इसे अठारह सौ सड़सठ में रूसियों से खरीदा गया था, यह कथन भी सही है। तो दोनों कथन सही है, तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठनों संगठन के दसवें अध्यक्ष, जो कि वर्तमान में भी हैं, एस सोमनाथ बनाया गया है। वर्तमान में भी यही अध्यक्ष हैं, इसलिए हमने इस सवाल को शामिल कर लिया है। उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए स्टैंड अप इंडिया कार्यक्रम किससे संबंधित है दोस्तों? तो जो महिलाएं हैं एस सी एस टी, इनको ऋण प्रदान करने से संबंधित है। नया उद्यम स्थापित करने के लिए 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी। विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। करंट अफेयर्स का सवाल है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। आगे रीजनिंग आ गया, उसको भी छोड़ते हैं। कौन सा प्रथम सफल क्लोन्ड जानवर है दोस्तों? तो आप सभी जानते हैं डाली भेड़। डाली भेड़ जो है दोस्तों पहला सफल क्लोन जानवर है, याद रखिएगा। इसकी मृत्यु भी हो गई है और दोस्तों यह काम करने वाले वैज्ञानिक की भी मृत्यु हो गई है जिसने इसके पैदा होने में भूमिका निभाई थी, क्लोन क्लोनिंग की प्रक्रिया पर काम किया था। आपको करंट अफेयर में बताया भी है। इयान विल्मट नाम था इनका। इनकी हाल ही में मृत्यु भी हो गई है, इसलिए चर्चा में है, सवाल पूछा जा सकता है। इसीलिए पूछा जा सकता है क्योंकि उस वैज्ञानिक की मृत्यु हो गई है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों, अरे ये बजट का सवाल है, छोड़ते हैं। केंद्रीय औषधि एवं सुगंध, अब यहाँ पर सगंध लिख दिया है। केंद्रीय औषधि एवं सुगंध पौधा संस्थान किस स्थान पर है? तो यूपी के लखनऊ में है। इंडोनेशिया के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पंद्रह हजार से अधिक द्वीप इसमें शामिल हैं, एक सौ पचास से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं, दोनों कथन सही हैं। राजधानी इसकी जकार्ता है और ये वही जकार्ता है जो आसियान देशों का हेडक्वार्टर भी है, जकार्ता। लेकिन इसकी नई राजधानी कहाँ बनाई जा रही? नूर सुल्तान, नुसंतारा, नुसंतारा, नूर सुल्तान तो उसकी हो गई किसकी? कजाकिस्तान की। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। करंट अफेयर्स का सवाल छोड़ के आगे बढ़ते हैं। हल्दी भूमिगत तने का उदाहरण है जिसे कहते हैं क्या? राइजोम। विकल्प डी सही उत्तर हो जाएगा। कोलेस्ट्रॉल निम्नलिखित में से क्या है दोस्तों? कोलेस्ट्रॉल एक स्टेरॉइड है, याद रखिएगा। कोलेस्ट्रॉल को कौन उत्पादित करता है? जिगर, बोले तो लीवर इसको उत्पादित करता है। और इसकी मात्रा जब ज़्यादा हो जाती, जो धमनियाँ होती हैं, खून की नसें होती हैं, उनमें प्रतिरोध पैदा हो जाता है और खून का सुचारू मतलब बेहतर तरीके से फ्लो नहीं हो पाता है और हार्ट अटैक की और ब्लड प्रेशर जैसी परेशानियां बढ़ जाती हैं।
भारत में राष्ट्रीय उद्यानों एवं वन्य जीव अभयारण्यों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय उद्यानों की सबसे अधिक संख्या एमपी में है, मध्य प्रदेश में, एकदम सही है। वन्य जीव अभयारण्यों की बात करें तो सबसे अधिक संख्या कहाँ है? अंडमान निकोबार में। दोनों कथन सही हैं, तो इस तरह से विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह के जो प्रश्न रहे उनके विकल्पों पर जरूर ध्यान रखा करिए। कभी-कभी परंपरा को उलट करके सवाल पूछ लिया जाता है, ये वाले कूट तैयार कर दिए जाते हैं। तो अक्सर हम लोग देखते हैं कि विकल्प सी में दोनों दिए रहते हैं, लेकिन कभी-कभी इसको उल्टा कर देते हैं और हम गच्चा खा जाते हैं। खान मंत्रालय वाला करंट अफेयर्स का सवाल है, इसको हम लोग अलग से करेंगे परीक्षा से पहले, जैसे आपको पहले भी बताया है। ऊर्जा क्षेत्र पर ब्याज भुगतान भार कम करने के लिए भारत सरकार ने कौन सी योजना प्रारंभ की है? तो उदय योजना, जो बिजली कंपनियां हैं दोस्तों उनको ऋण से मुक्त करने के लिए उदय योजना की सरकार विद्युत उदय योजना जो है स्कीम विद्युत मंत्रालय ने 2015 में शुरू की थी। निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग पॉलीथीन बनाने में किया जाता है? तो एथिलीन का उपयोग किया जाता है, आप सभी जानते होंगे। भारत के संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित है। विकल्प, इसलिए कथन एक ही सही है। कौन सा कथन सही हो जाएगा? विकल्प विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। आर्टिकल तिरपन में ये बात कही गई है कि राष्ट्र की भारत की कार्यपालिका शक्ति जो है, संसद की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। न्यूनतम आयु दी गई है और संबंधित पद दिया गया है। इस पर एक वीडियो अलग से बना दूंगा। 21 वर्ष जो है दोस्तों पंचायत का सदस्य बनने से संबंधित आयु है। 25 वर्ष आयु जो है दोस्तों किससे संबंधित है? राज्य विधान परिषद, राज्य विधानसभा सदस्य। जी हाँ, राज्य विधानसभा सदस्य का बनने के लिए, विधानसभा सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष आयु आवश्यक है। और राज्य विधान परिषद के लिए 30 वर्ष या फिर राज्य या फिर राज्यसभा के लिए भी 30 वर्ष, 35 वर्ष राष्ट्रपति पद के लिए, उपराष्ट्रपति पद के लिए भी यही आयु आवश्यक होती है। तो इस तरह से विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। प्रशांत महासागर में स्थित गैला पागोस द्वीप समूह के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी गतिविधियों के कारण हुई है, सही है। दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र पेरू का हिस्सा, पेरू का नहीं दोस्तों, ये इक्वाडोर का हिस्सा है, इक्वाडोर। तो कथन एक ही सही है, तो इस तरह से विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। 112 देखते हैं, करंट अफेयर्स का सवाल है, छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नटराज नृत्य के भगवान जो हैं दोस्तों उनकी मूर्ति के संदर्भ में कौन सा कथन सही है?
चार हाथों वाले शिव की प्रतिमा है ये, पहला कथन सही है। अपने दाएं कान में वह एक पुरुष का कुंडल पहने हैं, बाएं कान में एक महिला का कुंडल। जी हाँ दोस्तों, आधा महिला का चेहरा है और आधा पुरुष का है। यह कथन भी सही है दोस्तों, इसको अर्धनारीश्वर भी कहते हैं। तो इस तरह से दोनों कथन सही हैं, तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। रीजनिंग के सवालों को छोड़ के आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है। विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा और इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण मार्ग है। नहीं दोस्तों, उत्तरी के बजाय पश्चिमी होगा। पश्चिमी जर्मनी के लिए ये महत्वपूर्ण मार्ग है। तो कथन एक गलत हो गया। रॉटरडैम का बंदरगाह जो है राइन नदी के मुहाने पर एकदम सही है। राटर में रा है और राइन में भी रा है, दोनों को जोड़िएगा तो भूलेंगे नहीं। तो कथन दो ही सही है, तो विकल्प बी सही उत्तर हो जाएगा। फिर करंट अफेयर्स का सवाल है, इसको छोड़ के आगे बढ़ते हैं। भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को कब लागू किया? यहाँ पर के नहीं, यहाँ पर ने होना चाहिए था। तो 2008 में ये यूपीपीसीएस प्री में भी पूछा गया है, तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? यूपी स्पेशल का प्रश्न है, सही सुमेलित नहीं है। ये टेल वर्ड जो है दोस्तों, इसको भी ध्यान से पढ़ा करिए। बटेश्वर मेला आगरा में लगता है, देवा शरीफ मेला जौनपुर में नहीं दोस्तों। देवा में वाह है और बाराबंकी में भी वाह है, तो देवा वारा, देवा वारा, इस तरह से याद रखिएगा। संकिसा फर्रुखाबाद में लगता है, बिठूर जो है कानपुर में है। तो दोस्तों इस तरह से हमने 2021 का पेपर कंप्लीट कर लिया। जहाँ पर भी कोई त्रुटि हुई हो उसको देख के आपको लगे तब उसको देख के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लगातार अपडेट्स पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया गया है उसको ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों खूब मेहनत कीजिए अपने चित्त का और अपने चरित्र का और अपने चित्त और अपने चित्र और अपने चरित्र तीनों का ख्याल रखिए दोस्तों, उन पे काम कीजिए और महिलाओं का सम्मान कीजिए। धन्यवाद।